हेलो दोस्तों, आज की इस कंप्यूटर की क्लास में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जितने भी कंप्यूटर से रिलेटेड फुल फॉर्म है उनका एक अलग से वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। उसमें 100 प्लस जो हैं वो फुल फॉर्म होंगे और उनसे बाहर आपके एग्जाम में फुल फॉर्म से रिलेटेड कंप्यूटर का जो है कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। तो भाई साहब, आप सभी के लिए ये क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करो, चाहे librarian हो, एसएससी हो, रेलवे हो, इसके अलावा बात करूँ तो बैंकिंग की हो, कोई भी एग्ज़ाम बैंकिंग की हो, किसी भी स्टेट लेवल की एग्ज़ाम हो, आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रहने वाला है दोस्तों। तो हर एक चीज़ को ध्यान से समझिएगा और समझते हुए हर एक चीज़ को आप खुद से भी आंसर करना कि आपको कितनी फुल फॉर्म आती है, कितनी नहीं आती हैं। जो नहीं आती हैं उनको अपनी नोटबुक में नोट कर लेना। इसके अलावा आपको पीडीएफ भी टेलीग्राम चैनल पे इन सारी जो फुल फॉर्म है इनकी मिल जाएगी। तो भाई साहब, टेलीग्राम से जो साथी नहीं जुड़े हैं वो जुड़ जाएं। कंप्यूटर से रिलेटेड मैं बात करूं तो दोस्तों, कंप्यूटर की इससे पहले छः या सात क्लासेज हो चुकी हैं, तकरीबन तीन सौ साढ़े तीन सौ क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं। तो वो जिस भी साथी ने नहीं देखे हैं तो वो देख लीजिए, क्योंकि प्लेलिस्ट उनकी बना दी गई है कंप्यूटर के कि जितने भी क्लास हुई हैं उनकी, तो आप लोग वो देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके। तो साथियों चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। सभी साथियों को गुड मॉर्निंग, राधे राधे, राम राम। तो साथियों, पहली फुल फॉर्म आपकी स्क्रीन पे है थ्री जी। थ्री जी की फुल फॉर्म क्या होगी? वो थ्री जी नहीं भाई साहब, three G, four G, five G. ये थ्री जी बहुत पुराना थ्री जी है, थर्ड जनरेशन वाला थ्री जी है। तो इसकी फुल फॉर्म क्या होगी? Third generation. Three G P, three G P की बात कर लेते हैं दोस्तों, थर्ड जनरेशन प्रोजेक्ट इसकी फुल फॉर्म होगी। Three double three G double P P, तो इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है, तो इसकी फुल फॉर्म क्या होगी? थर्ड जनरेशन पार्टनरशिप प्रोजेक्ट इसकी फुल फॉर्म होगी। दोस्तों जो भी आपको आती है वो तो खैर कोई बात नहीं, लेकिन जो भी फुल फॉर्म आपको नहीं आती है वो अपनी नोटबुक में लेके आप नोट कर लेना दोस्तों ज़रूर से, क्योंकि जितना आप लिखोगे उतना ज़्यादा याद होगा। पीडीएफ से पढ़ोगे तो एक बार फिर भूल जाओगे, इसलिए अपनी नोटबुक में लिख के याद करोगे तो जल्दी याद हो जाएंगे आपको। अगला देखिए, डबल ए सी आपको बोला गया तो डबल ए सी की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? एडवांस्ड ऑडियो कोडिंग इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। ए एम या एफ एम, तो हम एफ एम सुनते हैं तो एफ एम की फुल फॉर्म क्या होगी? Frequency modulation. ए एम की क्या होगी? Amplitude modulation. अगला देखिए, ए एम आर की आपको फुल फॉर्म पूछी है तो ए एम आर की क्या होगी? Adaptive multi rate codec. Adaptive multi rate codec इसकी फुल फॉर्म होगी। आरपा नेट की भाई साहब जिनको मैं टिक करूंगा ना वो तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको तो आपको घोल के पी जाना। आरपा नेट की फुल फॉर्म तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट याद करनी है। तो आरपानेट की फुल फॉर्म देख लेते हैं। Advanced research project agency network, advanced research project agency network, इसको दिमाग में बैठा लीजिएगा भाई साहब। ये क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में आपके आएगा, आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। और फिर आके आप ये बोलोगे कि सर आपने बोला था कि ये आएगा और हम नहीं पढ़ के गए। भाई साहब इसको अच्छे से याद कर लेना। अगला देखिए, एवीआई की फुल फॉर्म आपसे पूछिए तो एवीआई की क्या हो जाएगी? Audio video interleave, audio video interleave इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। बीएमपी की, बीएमपी की क्या आपको पूछिए तो बीएमपी की क्या हो जाएगी? बिट मैप हो जाएगी दोस्तों। अगला देखिए, सीडी की आपसे पूछिए तो सीडी की भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो सीडी की क्या हो जाएगी? जो मैं लगा रहा हूँ भाई साहब वो तो आपको हंड्रेड परसेंट याद करने हैं। सीडी की हो जाएगी कॉम्पैक्ट डिस्क। सीडीएमए की आपसे पूछी गई, सीडीएमए की क्या होगी? Code division multiple access, code division multiple access इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। CRT, very very important CRT. CRT क्या होगी? Cathode ray tube, cathode ray tube हो जाएगी। डीओसी की जो आपको कंप्यूटर में बहुत बार देखने को मिलता है डीओसी, तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? डॉक्यूमेंट होती है। माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन ने ये फुल फॉर्म दी है दोस्तों। तो आपको उम्मीद है याद हो गई होगी। तकरीबन तेरह फुल फॉर्म हमने पढ़ ली अब तक। अगली देखिए, डीओएस आपसे पूछिए, डीओएस की फुल फॉर्म क्या होगी? डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होगी। अगला देखिए, डीवीडी डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई साहब, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डीवीडी की। डीवीएक्स की आपसे पूछिए, डीआईवीएक्स वीडियो इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी दोस्तों। एज की आपको फुल फॉर्म पूछिए कि ईडीजीई की फुल फॉर्म क्या होगी? Enhanced data rate for GSM, enhanced data rate for GSM. अब आपको जीएसएम की भी फुल फॉर्म नीचे दी गई। जीएसएम क्या होता है? Global system for mobile, global system for mobile GSM की फुल फॉर्म भी होती है। तो भाई साहब आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की गई, जो भी नाम अलग से आए उनकी अलग से फुल फॉर्म मैंने लिखी है। तो सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा मीटर को खींच के 500 प्लस वाला बच्चे हैं इस सेशन को देखने चाहिए, 500 प्लस बच्चे देखने चाहिए भाई साहब। अगला देखिए, वो बोलते हैं ना वो एक सर धांसू सर कि जय महाकाल के आशीर्वाद से भाई साहब शेयर करो तभी पढ़ाऊंगा मैं, शेयर करके लेके चलो तभी पढ़ाऊंगा अगली फुल फॉर्म। अगला देखिए, चलिए साथियों, अगला हो जाएगा जो है जीआईएफ के आपको फुल फॉर्म पूछ गई है। जीआईएफ, जीआईएफ भाई साहब, जीआईएफ दिखते क्या दिख रहा है? जीएफ दिख रहा है, ना मानेगा ना पड़ेगा। जीआईएफ की फुल फॉर्म आपसे पूछी है graphic interchangeable format, ग्राफिकल इंटरचेंजेबल फॉर्मेट, ये इसके फुल फॉर्म हो जाएगी दोस्तों। जीपीआरएस की फुल, फुल फॉर्म पूछी है तो जीपीआरएस क्या हो जाएगी? General packet radio service, general packet radio service इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। जीएसएम की मैंने आपको बता दी, global system for mobile communication इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी दोस्तों। अगला देखिए G U I, very very important, G U I की फुल फॉर्म आती भी होगी लगभग को ये, लेकिन ये बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है दोस्तों। ग्राफिकल यूजर इंटरफेस इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। एचपी की, एचपी की आपसे फुल फॉर्म पूछी है तो ह्यूलेट पैकार्ड इसकी जो है फुल फॉर्म हो जाएगी दोस्तों। अगला देखिए H S D P A की आपको पूछी है, H S D P A की high speed downlink packet access इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। एच टी एम एल और double H T T P ये दोनों फुल फॉर्म आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको याद कर लीजिएगा। H T M L hyper text markup language और H double T T P की क्या हो जाएगी? Hyper text transfer protocol, transfer protocol इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी दोस्तों। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोनों, दोनों को अच्छे से याद कर लीजिएगा। H double T T P S इसका पूछा तो H double sorry double T T P जो एस है इसकी फुल फॉर्म क्या होगी? ये ऊपर वाली तो सेम हो जाएगी, जैसी इसकी थी वैसी इसकी हो जाएगी, इतनी तो दोनों की सेम है। और एस के लिए क्या जोड़ देंगे? सिक्योर और जोड़ देंगे। भाई साहब ये इसमें एस आएगा, ये बड़ा है तो बड़ा है तो क्या होगा? सिक्योर होगा, तो सिक्योर हो जाएगा। आईबीएम की फुल फॉर्म बहुत बार पूछी जाती है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। अगला देखिए भाई साहब, आईपी की क्या हो जाएगी? इंटरनेट प्रोटोकॉल, आईपी की हो जाएगी इंटरनेट प्रोटोकॉल। आईएसपी की पूछिए इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, international sorry internet service provider ISP. JAD, JAD की पूछिए तो Java application description descriptor, Java application descriptor जो है जेएडी की फुल फॉर्म हो जाएगी। जेएआर की पूछिए तो जेआर की हो जाएगी जावा आर्चीव हो जाएगी। अगली देखिए जेपीईजी, जेपीईजी की आपसे पूछी है और ये भी क्या है भाई साहब, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जेपीईजी की आपसे फुल फॉर्म पूछी है तो joint photographic expert group, joint photographic expert group. भाई साहब आपकी भी जॉइंट फोटोग्राफिक जब बनेगी, जब शादी होगी, और शादी के लिए क्या होगी, जॉब लगना बहुत ज़रूरी है। फिर मित्री होंगी, आप होंगी, आपके घर वाले होंगे, और सबकी क्या बनेगी भाई साहब, जॉइंट फोटोग्राफ बनेगी। क्या बनेगी? जॉइंट फोटोग्राफ बनेगी। तो भाई साहब मेहनत करिए और जॉब लगिए, उसके बाद में मित्री आएगी और मित्री के साथ क्या होगा, जॉइंट फोटोग्राफ होगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखिए, अगले जो फुल फॉर्म है वो देखिए, M P M three G, M three G की क्या हो जाएगी, mobile three D graphics, M three G mobile three D graphics. M four A, M four A की क्या हो जाएगी, M P G for audio file, M P G for audio file दोस्तों। अगला देखिए डबल एम एम एफ, तो डबल एम एफ क्या हो जाएगा? Synthetic music mobile application file, synthetic music mobile application file हो जाएगा। M P three, M P three की बहुत बार पूछी जाती है, अच्छे से याद रखिएगा। M P G player three, M P G player three, तो वो ये एम पी जी प्लेयर थ्री हो जाएगी। एम पी थ्री की एम पी फोर की बात करूँ तो M P G four video file, M P G four video file. तो इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं, जैसे एम पी थ्री होते हैं वो सॉन्ग होते हैं, एम पी फोर होते हैं वो वीडियो होते हैं, तो ये वीडियो से रिलेटेड है और वो म्यूजिक से रिलेटेड है। अगला देखिए पीडीएफ की फुल फॉर्म, भाई साहब पीडीएफ की फुल फॉर्म भी आपसे बहुत बार पूछी जाती है, इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Portable document format, portable document format. अगला देखिए पीएनजी की फुल फॉर्म पूछिए तो पीएनजी क्या होगी? Portable network graphics, portable network graphics हो जाएगी। आरटीएस की रियल टाइम स्ट्रीमिंग। अगला देखिए सिम, सिम की फुल फॉर्म, भाई साहब सिम की फुल फॉर्म मुझे भी नहीं पता थी इतने दिन, आज ही पता चली है सिम की फुल फॉर्म। जब मैंने एक एक चीज़ उठा उठा के आपके लिए इकट्ठी की है तभी मुझे पता चली है कि सिम की भी भाई साहब फुल फॉर्म होती है। Subscriber identity module, subscriber identity module जो है सिम की फुल फॉर्म होती है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। एस आई एस, सिस की पूछिए, सिस वो नहीं सिस्टर वाला सिस, ये अलग सिस है। Symbian OS installer, Symbian OS installer जो है ये इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी दोस्तों। S W F, S W F की फुल फॉर्म पूछी है तो शॉक वेव, भाई साहब शॉक वेव, शॉक लगना, ओ भाई शॉक लग गया इसको, तो S W F shock wave flash, shock wave flash. अगला देखिए TCP, transmission control protocol, transmission control protocol और टीसीपी आईपी की जो है बहुत बार पूछ जो है फुल फॉर्म पूछी जाती है। टीसीपी की क्या हो जाएगी? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और आईपी की इंटरनेट प्रोटोकॉल, तो ये दोनों आप याद रखिएगा दोस्तों। अगला देखिए यूएचएफ, यूएचएफ की क्या हो जाएगी? Ultra high frequency, ultra high frequency जो है यूएचएफ की हो जाएगी दोस्तों। यूएमटीएस, यूएमटीएस की क्या हो जाएगी? यूनिवर्सल मोबाइल टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम हो जाएगी दोस्तों। यूपीएस की, यूपीएस की आपसे पूछी गई है तो यून uninterruptible power supply, uninterruptible power supply जो है ये यूपीएस की हो जाएगी। यूआरएल की बहुत इंपॉर्टेंट है, यूआरएल और यू, यूएसबी ये दोनों इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा इनको। यूआरएल की हो जाएगी यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर और यूएसबी की क्या हो जाएगी? Universal serial bus, universal serial bus, भाई साहब कतई सीरियल किलर ही है ये तो। वीएचएफ की आपसे पूछी गई है, वीएचएफ की क्या हो जाएगी? वीएचएफ की हो जाएगी वीडियो हाई Very high frequency, very high frequency इसकी हो जाएगी दोस्तों। वायरस की फुल फॉर्म आपसे पूछी गई और वायरस तो भाई साहब एकदम कतई ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वायरस, वायरस की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? Vital information resource under seized, vital information resource under seized इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी दोस्तों। अगला देखिए V A P, V A P की क्या हो जाएगी मेरे साथी? तो वी ए पी की हो जाएगी वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल। तो वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल किसकी हो जाएगी साथी मेरे? वी ए पी की हो जाएगी। वी ए वी, वेव की क्या हो जाएगी? Wave form audio, wave form audio हो जाएगी। अगले देखिए दोस्तों डब्ल्यू बी एम पी की हो जाएगी wireless bitmap image, wireless bitmap image हो जाएगी। W L N, W L N की क्या हो जाएगी? Wireless local area network. L A N की फुल फॉर्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वायरलेस जो लोकल एरिया नेटवर्क है इसकी भी फुल फॉर्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एल एन की फुल फॉर्म क्या होती है? लोकल एरिया नेटवर्क और वाई डब्ल्यू एल एन की wireless local area area network. भाई साहब ये जो इतने सारे वर्ड लगातार कंटिन्यूअस इंग्लिश में बोलते हैं ना तो इनका उच्चारण जो है वो अलग ही हो जाता है थोड़ा, तो आप लोग समझ रहे होंगे सारी चीज़ें। डब्ल्यू एम ए क्या क्या हो जाएगा? विंडोज मीडिया ऑडियो जो है, विंडोज मीडिया ऑडियो क्या हो जाएगा? डब्ल्यू एम ए का हो जाएगा। W M L, W M L का आपसे पूछा तो डब्ल्यू एम एल का क्या होगा? Wireless markup language, wireless markup language इसका डब्ल्यू एम एल का हो जाएगा। W M V Windows media video, Windows media video इसका हो जाएगा। X M F, X M F का आपसे पूछा गया है extensible music file, extensible music file दोस्तों। अगला देखिए सी यू का आपसे पूछा गया है कंट्रोल यूनिट, सी यू का क्या हो जाएगा? Control unit. कल भाई साहब S S C C G L जो है 2019 आप लोग उनमें से किसी ने एग्जाम दिया हो तो S S C C G L का जो पेपर होता है, मान लीजिए जो सेकंड पेपर होता है उसमें 200 नंबर की मैथ आती है, 200 की इंग्लिश आती है, तो 200 नंबर में मैथ के पेपर में भाई साहब 200 में से 200 नंबर और उनके नॉर्मलाइजेशन में बढ़े हैं 50-50 नंबर। नॉर्मलाइजेशन के पहले लोगों के थे 200 में से 150 नंबर और नॉर्मल नॉर्मलाइजेशन करके 200 नंबर पूरे बराबर कर दिए उनके। भाई साहब किस आधार पे ये नॉर्मलाइजेशन होता है मुझे तो आज तक ये समझ ही नहीं आया कि नॉर्मलाइजेशन वाला सिस्टम क्या है कि ये एक दिन में एग्ज़ाम नहीं करवा सकते। एक दिन में तकरीबन जो मेंस की एग्ज़ाम होती है उनमें तो जो प्री में बच्चों को निकाल दिया जाता है, उसके बाद में मेंस में तो कम से कम एक दिन पेपर करा लो ताकि सारे बच्चे, अब मेरा एग्ज़ाम मान लीजिए मेरा एग्ज़ाम था 18 अक्टूबर को, किसी और का था 19 अक्टूबर को, तो 19 अक्टूबर को सारी शिफ्ट ईजी I, सारी शिफ्ट ईजी I तो मैंने 180 क्वेश्चन कर डाले भाई साहब, 180 क्वेश्चन कर डाले 200 में से, तो मेरे नॉर्मलाइजेशन होगा नहीं क्योंकि मेरी शिफ्ट हार्ड आई नहीं। 18 तारीख वाले की शिफ्ट हार्ड आ गई, उसने जो है 140 क्वेश्चन किए लेकिन उसके 50 नंबर नॉर्मलाइजेशन में बढ़ गए, उसके 190 हो गए। अब मैंने थोड़ी कहा था भाई साहब मेरी शिफ्ट इजी बनाओ। तो ये जो झमेला है नॉर्मलाइजेशन का, मुझे तो अभी तक समझ नहीं आया क्या झमेला है। और बहुत सारे बच्चों की इसमें ज़िंदगी ख़राब भी होती है, क्योंकि अब जो जैसा मैंने आपको एग्जांपल बताया मेरा और किसी और का मान लीजिए, तो ये जो है उसमें तो वो दूसरा आगे निकल गया क्योंकि उसकी शिफ्ट हार्ड आ गई तो उसके पचास नंबर बढ़ गए भाई साहब। तो ये जो है नॉर्मलाइजेशन इनको हटाना चाहिए, एक ही दिन पे आप एग्ज़ाम कराओ, क्योंकि जो मेंस की एग्ज़ाम होती है उसमें बहुत कम बच्चे होते हैं। मेंस के एग्ज़ाम में तकरीबन दो तीन लाख बच्चे ये लास्ट में रखते हैं, तो दो तीन लाख बच्चों का तो पूरे इंडिया लेवल में एक दिन एग्ज़ाम करा सकते हो कम से कम। तो ये सारी सिस्टम है। चलिए अगला देखिए, A L U arithmetic and logic unit, C P U central processing unit, RAM की हो जाएगी रैंडम एक्सेस मेमोरी, रोम की रीड ओनली मेमोरी, वाईफाई की बात करें तो वायरलेस फिडेलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, वाईफाई की वायरलेस फिडेलिटी हो जाएगी। और लाईफाई की क्या हो जाएगी, लाईफाई सुना भाई साहब, लाइट फिडेलिटी, वायरस की एक बार फिर ये जो शायद रिपीट हो गई, वाइटल इंफॉर्मेशन रिसोर्स सी जिसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। फैक्स की बात कर लेते हैं, फैक्स की far away xerox, far away xerox, OCR की optical character recognition, optical character recognition, OMR की optical mark reader, optical mark reader, ARPANET की जो पूछी गई है advanced research project agency, advanced research project agency इसका फुल फॉर्म हो जाएगा दोस्तों। यूनिवर्सल की बात, यूएसबी की बात कर लेते हैं, यूनिवर्सल सीरियल बस, यूपीएस की बात कर लेते हैं तो अनइंटरप्टेड जो पावर सप्लाई है, एनिएक और एडसेक, एनिएक और एडसेक भाई साहब कत्ते ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे से याद कर लेना। एनिएक की फुल फॉर्म होती है electronic numeric integrated and calculator, integrated and calculator, तो भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट है एनिएक की। एडसेक की बात कर लेते हैं तो electronic delay storage automatic calculator, electronic जो डिले स्टोरेज ऑटोमेटिक कैलकुलेटर, तो ये भी आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट याद करने हैं दोस्तों। अगला देखिए, सीआरटी की कैथोड रे ट्यूब, एलसीडी की लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, एलसीडी क्या होगी लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, और एलईडी की होगी लाइट एमिटिंग डायोड, ये दोनों आपको याद करनी है। एलसीडी एलईडी की इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा बात करूं तो ओएलईडी की भी है, ओएलईडी की ये सारी चीज़ें आप देख लीजिएगा दोस्तों। आस्काई की मैं आपको बताता हूँ, आस्काई की फुल फॉर्म जो है बहुत सारी एग्जाम में पूछी जाती है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म इस पूरे वीडियो में है तो वो आस्काई की है, American standard code for information and interchange, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। इसके अलावा मैं बात करूं तो दोस्तों आप पीडीएफ से ये पढ़ लीजिएगा। सीसी जो है इसकी हो जाएगी कार्बन कॉपी, बीसीसी की हो जाएगी ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ओएलई की हो जाएगी ऑब्जेक्ट लिंकिंग एम्बेडिंग, ये इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी दोस्तों। तो ये आप लोग पीडीएफ से पढ़ लीजिएगा, आपको प्रोवाइड हो जाएगी। और मैं बात करूं तो दोस्तों।
इसके अंतर्गत जो है 97 जो बीआरडी तक है, ब्लू रे डिस्क तक 97 फुल फॉर्म है। इससे बाहर आपको फुल फॉर्म का क्वेश्चन जहां तक 99% चांस है कि देखने को नहीं मिलेगा। तो भाई साहब उम्मीद करूंगा आपको सेशन पसंद आया होगा। पीडीएफ आपको प्राप्त हो जाएगी, अगर जो मैंने आपको नहीं बताई है वो पीडीएफ से देख लेना आप, क्योंकि हर एक जो है वो इसमें वीडियो में डिस्कस करने की नहीं होती, उसमें ज़्यादा टाइम आपका ख़राब होगा। आप लोग पढ़ लीजिएगा इनको, इसमें समझाने वाली कोई बात नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा आपको सेशन पसंद आया होगा। लाइक शेयर भाई साहब भारी मात्रा में लाइक शेयर सब्सक्राइब आप करेंगे, आपसे यही उम्मीद करता हूँ। एक दिन तो आप ज़्यादा आते हो, एक दिन कम आते हो, क्या चक्कर है, हैं किसके ख्यालों में रहते हो? डेली क्लास नहीं लेनी क्या तुम्हें, हैं नहीं पढ़ना? चलिए दोस्तों उम्मीद करूँगा सेशन पसंद आएगा और लाइक से लाइक तो ज़रूर कर दीजिए करें, कम से कम जितने बच्चे देखें लाइक करने का कोई पैसा थोड़ी लगता भाई साहब, लाइक करना। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।